आत्मवंदन मास्टर सभी को। मेरा नाम Beena Patel है और मैं बॉम्बे से बोल रही हूँ। आज हम pmc द्वारा जो मैंने ध्यान शुरू किया उसके बाद बारे में मैं बात करना चाहूँगी। पहले तो ध्यान के बारे में मुझे बहुत सालों से पता तो था, थोड़ा बहुत कर भी लेती थी, पर ध्यान में इतना मन नहीं लग रहा था जितना ये pmc से जुड़ने के बाद लगा हुआ है। दो साल से मैं pmc से जुड़ रही हूँ और दो साल से आज पूरा मेरा इतना ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है ना, जो पहले पंद्रह बीस साल से थोड़ा बहुत कर रही थी, धार्मिक तो मैं बचपन से थी और थोड़ा बहुत ध्यान भी कर रही थी, पर इस ध्यान में कभी ओकेशनली होता था, कभी मन लगता था या नहीं, ऐसा और चल रही थी गाड़ी। पर pmc से जब भी मैं जुड़ी जे टी टी पी ट्वेल्व से, और तभी फर्स्ट टाइम मुझे पता चला कि किस तरह ये लोग एक एक प्रोसेस करके फिजिकली, मेंटली और स्पिरिचुअली आत्मा के लेवल तक हमें लेकर किस तरह हमें हमारी यात्रा को आगे बढ़ाते हैं। मुझे बहुत बहुत टाइम से ऐसा लग रहा था कि अब मुझे आत्मा से जुड़ना है, आत्मा मुझे तेरे नज़दीक आना है, मुझे तुझे जानना है, तुझे पहचानना है, तेरा अनुभव करना है, ऐसे बहुत सारे सवाल उठ रहे थे और तुरंत मुझे ये pmc मिल गया जिसमें मुझे मेरे सारे प्रश्नों के उत्तर मिल चुके थे। और pmc में जिस तरह से उन्होंने फर्स्ट स्टेप से आनापानासति ध्यान से हमारी लाइफ बदल दी है। पहले तो कोई म्यूज़िक से कर रहे थे, कोई बोल रहे कि इससे ध्यान करो, उससे ध्यान करो, पर यहाँ सिर्फ श्वासों पे ध्यान, आनापानासति ध्यान। आनापानासति ध्यान में तो कहीं भी मैं जाती हूँ तो अपने श्वास श्वास तो साथ में है ही अपने, तो जहाँ भी बस में हो, ट्रेन में हो, मैं तो श्वास पे लग जाती थी। धीमे धीमे धीरे धीरे इतना ट्रांसफॉर्मेशन होने लगा कि पता ही नहीं चला। इतने सालों से जो ध्यान कर रही थी उसमें कुछ आलम्बन था कि मैं मुझे म्यूजिक है, कोई करा रहा है गुरु, या कहीं विपश्यना है तो ऐसा करना है वैसा, पर यहाँ तो खाली श्वास पे श्वास पे ध्यान देने से किस तरह मैं अंदर चली गई मुझे ही पता नहीं चला। शुरुआत में बॉडी पेन ये सब प्रॉब्लम तो पहले थे ही थोड़े बहुत, और जब भी मैंने ये pmc का ध्यान आनापानासति चालू किया तो बॉडी पेन बहुत ही होने लगा। तो मैं सोच भी रही हूँ कि ये क्या है, पर सब क्वेश्चन के आंसर मिलते गए कि जैसे जैसे बॉडी में एनर्जी जा रही है तो पुराना सब निकल रहा है। तो विदाउट मेडिसिन मेरा छः महीने के अंदर पूरे दर्द, छोटे मोटे सब दर्द चले गए, पता ही नहीं चला। और फिर मेंटली भी देखो तो डर की बहुत मात्रा अंदर थी, छोटी छोटी बातों में डर था, कॉन्फिडेंस नहीं था, कहीं जाना है ये वो वो धीरे धीरे इतना बढ़ गया है ना कि ऐसा लगता है कि पूरा ट्रांसफॉर्मेशन फिजिकली तो हुआ ही, मेंटली भी ऐसा कॉन्फिडेंस आने लगा कि नहीं ये ध्यान से कितना बदलाव हो रहा है मेरे। और फिर आत्मा तो मुझे पाना ही था, तो उसके लिए भी जितना ध्यान करती गई उतना अंदर उतरती गई उतरती गई, तो जो शून्य का अनुभव, आत्मा की अनुभूति, ये सब अनुभव से मेरा जीवन में इतना परिवर्तन कि मैं हर एक को बताने लगी कि pmc से जुड़ो और अपने जीवन को बदलाव लाने की कोशिश करो। और मैं प्रचार करते लगी इतने सालों से, बीस साल में जो मैंने नहीं पाया वो विदिन महीने ये दो साल में ऐसा लग रहा है कि ये अगर मैं बीस साल पहले करती थी तो कहाँ की कहाँ पहुँच जाती थी, पर कोई वांदा नहीं, दो साल में भी इतना ट्रांसफॉर्मेशन फिजिकली मेंटली स्पिरिचुअल हुआ है ना। मैं सबको बताना चाहती हूँ कि आप भी आनापानासति करके अपना ये, और साथ में इतने सारे एक्सपीरियंस भी हुए हैं, इतने सारे एक्सपीरियंस के अभी ये तो मैं बता नहीं पाती हूँ, पर छोटे छोटे इतने एक्सपीरियंस अभी तो कुछ सोचती हूँ और मेरा ये वो काम पूरा हो जाता है। मतलब जैसे सब मास्टर्स और सब एनर्जी मेरे साथ में ही है और मैं उसको लेके ही घूम रही हूँ, ऐसा लग रहा है। और पूरी एनर्जेटिक बॉडी से और मन से और इतनी हो गई हूँ ना कि सबको मैं यही एक संदेश देती हूँ कि आप आनापानासति और pmc से जुड़ के ये सारे प्रोसेस कीजिए, आपके भी जीवन में इतना बदलाव और परिवर्तन आएगा कि आप मैं बता नहीं सकती हूँ, इतना बदलाव आएगा। दूसरा, इस ध्यान में हम लोग को शाकाहार, पिरामिड ध्यान जगत ऐसा बताया जा रहा है। शाकाहार तो मैं बचपन से ही थी, क्योंकि गुजराती फैमिली में मेरा ये हुआ है जन्म, तो शाक पर शाकाहार का खरा मायना यहाँ मुझे पता चला है। हमेशा ऐसा लगता था ये लोग नॉन वेज खाते हैं, हम वेज खाते हैं, पर नॉन वेज से कितनी एनर्जी डिस्टर्बेंस होती है और उससे उनके शरीर में कितने सारे बीमारियाँ और एनर्जी में नेगेटिविटी बढ़ जाती है, वो यहाँ आके मुझे पता चला। तो आज मैं शाकाहार रैली में भाग लेना चाहती हूँ। हर एक बंदे को कि जो नॉन वेज नॉन वेजिटेरियन है तो उसको बताना चाहती हूँ कि भाई आप देखो ये छोटी छोटी चीज़ें आप में कितना ये कर रही है। तो शाकाहार जगत, दूसरा पिरामिड जगत, जो पिरामिड जगत में है ऐसे बोला जाता है कि हम जो ध्यान ऐसे ही करते हैं तो जो ऊर्जा मिलती है उससे दस गुना चार गुना पाँच गुना ऐसा हमें पिरामिड में मिलती है। मैंने वो अनुभव भी किया है। बॉम्बे में भी एक पिरामिड था, फिर यहाँ बेंगलोर में भी आई थी, यहाँ भी आई हूँ खड़ताल। तो जितना पिरामिड में ऊर्जा मिल रही है, पूरा बॉडी मेरा सेकिंग कर रहा है, अंदर से ऐसा लगता है पूरा ऊर्जा से हल्कापन महसूस कर रही हूँ और फीलिंग होता है दिन रात ऐसा बॉडी में ऐसा लगता है कि ऊर्जा ऊर्जा ऊर्जा, और इतना फास्ट उसमें ये हो रहा है ना बदलाव। तो पिरामिड भी इतनी ज़रूरत चीज़ है कि जो उसमें अगर ध्यान करते हैं तो हमारा ट्रांसफॉर्मेशन बहुत ही जल्दी और फास्ट हो रहा है। जो चीज़ हम पाँच दस साल में अचीव करना चाहेंगे वो विद इन टू एक दो साल में ही पिरामिड में ध्यान करने से हो जाती है। इसलिए पिरामिड भी इतना महत्व की, की चीज़ है ना, जो मुझे यहाँ pmc से पता चला। और दूसरा तो हर जगह प्यार करो, प्रेम करो, ये उनका एक मैत्री ध्यान जगत ये है, और उसको जितने लोगों को आप बांट सकते हो बांटो, इस तरह का हमें जो बोला है। और ऐसा ज़रूरी नहीं ध्यान से ही हमारा उद्धार होए, पर ध्यान सिखाने से भी और लोगों को ध्यान में जुड़वाने से भी इतना, जैसे मेरा ट्रांसफॉर्मेशन हुआ ऐसा मुझे लगता है पूरे जगत में हर एक का होना चाहिए। वो उनका भी मोटिव हो और अब अब तो हम लोग का भी वही मोटिव हुआ है। तो मैं घर घर ध्यान का प्रचार करने का सोच रही हूँ। इवन मेरे घर में भी दो तीन बार मैंने इस ध्यान के वर्कशॉप रखे हैं और बहुत सारे लोग को पसंद आए हैं और उन्होंने बताया भी कि मुझे करना ही है, आप कंटिन्यूस चालू रखो। मैं आप लोग को भी निवेदन करती हूँ, अगर आपको कहीं भी मिल रहा है तो आप पहुँचे और इसका एक एटलीस्ट एक दो बार तो एक्सपीरियंस लिए तो आपको आगे क्या करना है आपको खुद को ही पता चल जाएगा। pmc वालों ने बहुत सारे चैनल स्टार्ट किए हैं, pmc Telugu, pmc hindi, और उनमें हमें बहुत सारे शो दिखा रहे हैं, जैसे कि तत्वमसी है, आत्मा की यात्रा है, परिवर्तन है, इवन देवयानी जोगी के हम लोग नारी टू नेचर, मतलब हम हमारे बॉडी में जो डिजीज़ है वो नेचुरली हम कैसे उसको क्योर कर सकते हैं। तो वैसे आर रंजन के भी शो आप देखेंगे तो ये pmc में हर तरह के शो दिखाई दिखाए जा रहे हैं। मैं आप सबको निवेदन कर रही हूँ, ये pmc में आप ज्वाइंट होके ये पूरे शो देख के आप अपने आप में बदलाव लेके आइए। इवन pmc में जो वर्कशॉप भी हो रहे हैं उस उसका भी ये वर्णन होते हैं, कबीरा का, गीता का ज्ञान, जो जो चीज़ आपको हर एक चीज़ का नॉलेज उसमें से आपको मिल सकता है। तो मेरा सबसे निवेदन है कि pmc जो बहुत ही बड़े पैमाने पे ये प्रचार करना चाहती है कि भाई आप लोग सब जुड़ के हर एक घर में ध्यान और ज्ञान की गंगा बरसे और सबके अंदर अपने खुद का ट्रांसफॉर्मेशन और खुद को ही लाना है, खुद का ही ट्रांसफ़र खुद को ही लाना है, उस वो हम लोग को कॉन्फिडेंस से वो लोग ले जा रहे हैं। तो आप प्लीज़ pmc को सब्सक्राइब करें और pmc के हर शो में अपना ध्यान देकर आप अपने आप में बदलाव लाने की कोशिश करें। यही मेरा आखिरी निवेदन है। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।